ये detention camp क्या है उसके बारे में भी जानना ज़रूरी है आप चले जाएए आसाम के अंदर detention camp बने हुआ है ये नाम शायद आपने नहीं सुना होगा हरासती camp नजरबंदी camp तो detention camp क्या है detention camp जो है वो आसाम के अंदर छे जगा पे बना हुआ है नमबर एक डिबरुगर नमबर दो गौाल पारा नमबर तीन जोहाराट नमबर चार सीचर नमबर पांच कोकराजा नमबर छे तीस पूर तो ये detention center जो बने हुए camp बने हुए है उन लोगों को रखा गया है जो 19 लाक लो detention camp बन जाएंगे और वो जो camp बना हुआ एक एक रूम में कहा जाता है 50-55 लोगों को रख दिया गया है औरतों को अलग मर्दों को अलग मा को अलग बच्चे को अलग कर दिया गया है क्रिसी तरह बीदी अलग शोहर अलग रात में घसीद के ले जाते हैं अलग कर देते हैं यह सब तस्वीर आ रहे हैं लेकिन कोई टीवी रिपोर्टर नहीं दिखाता है तो वहां तक हो गए ही नहीं उनको फिकर है ही नहीं किस हालत में जिंदा है कभी-कभी कुछ लोगों ने यह कहा कि उनको टॉलेट के साथ ने सोना पड़ता है जगा है ही नहीं तो ऐसा हो रह रहेंगे माबाप को छोड़कर कैसे रहेंगे फिर बीवी को छोड़कर कैसे रहेंगे कहा जाता है अब तक 50 लोगों ने आत्महत्या कर लिये खुदकुशी कर लिया सुसाइट कर लिया यह भी कहा जाता है रिपोर्ट के हिसाब से कि डेटेंशन केम में वो तो सुमिधा नहीं मिली है तो इतना डेटेंशन केम पूरे भारत देश में लगाना होगा कितना पैसा फर्च हो जाएगा इसलिए भारत सरकार से आगरा करते हैं कि दोबारा इसके उपर देखा जाए और सोचा जाए कि पूरे भारत देश में अगर ऐसा मसला हुआ तो क्या हो लाएगा जली हुआ प्य मिली हुआ जाएगा भारत देखा जाएगा जाएगां देखा जाएर।